Hello friends, good morning. मैं हूं mj और जैसे कि देख रहे हो अभी मैं अपने प्लांट्स के ऊपर शावरिंग कर रहा हूं। हमारी जो Pruning है वो Pruning कंप्लीट हो चुकी है। हमने अपने जितने भी प्लांट्स प्रून किए थे वो Pruning वाले प्लांट के ऊपर हमने FUNGICIDE का स्प्रे कर लिया है और मैं आज शाम को इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे भी करने वाला हूँ। लेकिन एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी आप अपने पौधे की Pruning करते हो तो दिन में एटलीस्ट तीन बार या तो दो बार शावरिंग ज़रूर करिए। इससे आपके जो प्लांट के नोड एरियाज़ है वो ओपन जल्दी होना शुरू हो जाएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने आपको पिछली वीडियोस में भी बताई थी कि आप अपने पौधे के अंदर यानी कि मीडिया के अंदर एसिडिक वाटर का एप्लीकेशन ज़रूर करिए। एसिडिक वाटर का एप्लीकेशन करने से आपके प्लांट के नोड एरियाज़ जल्दी खुलना भी शुरू हो जाएंगे और जो भी पत्ते निकलेंगे वो लाल कलर के निकलेंगे जो बहुत खूबसूरत लगेंगे और आपको बहुत अच्छा लगेगा वो चीज़ देख के। आपके प्लांट के ऊपर हरे भरे, आपके प्लांट के ऊपर लाल कलर के, मरून कलर के पत्ते निकलते हुए आपका मन खुश कर देगा। इतनी खूबसूरती से प्लांट आपका ग्रो होगा। तो एसिडिक वाटर ज़रूर अप्लाई करिए। एसिडिक वाटर में ज़्यादा कुछ नहीं है, आपको विनेगर लेना है। विनेगर आप दस लीटर पानी में पाँच एम एल जितना विनेगर आप यूज़ कर सकते हो और वो हिसाब से आप अपने पौधे के अंदर डाल सकते हो। एक पौधे के अंदर एक लीटर डेढ़ लीटर के आसपास पानी देना है। अब जैसे कि बहुत सारे लोग सोचेंगे सर आपने इतना ये शावरिंग वगैरह किया प्लांट के ऊपर तो मीडिया के अंदर तो पानी चला ही गया है। देखिए मीडिया के अंदर पानी चला गया है लेकिन वो पानी इतना इनफ नहीं होगा ये पौधे के अंदर। इवन दो मेरे यहाँ ये सारी Pruning हो चुकी है, प्लांट के ऊपर कुछ है भी नहीं, तो भी ये इतना पानी इनफ नहीं रहेगा, क्योंकि मेरे यहाँ जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर गर्म है। तो सिर्फ शावरिंग के बेस पे मैं अपने प्लांट के रूट्स को मॉइस्ट नहीं रख सकता, उसके अंदर मुझे वाटरिंग करनी ही पड़ेगी। तो मैं डेली वाटरिंग करता हूँ लेकिन थोड़ा-थोड़ा पानी देता हूँ। जैसे कि मैं पाइप से पानी देता हूँ। अगर आप पाइप से पानी नहीं देते हो, आपको वाटरिंग करने में समझ नहीं आ रही है अभी ये स्टेज पे, तो आप अपने प्लांट के मीडिया को दिन बार दिन में दो से तीन बार चेक कीजिए। प्लांट का मीडिया ज़्यादा ड्राई नहीं होना चाहिए, पूरे दिन इसके अंदर मॉइस्चर बना रहना चाहिए। ऐसा भी नहीं है कि वाटर लॉगिंग भी होना चाहिए। तो आप मीडिया को चेक करते रहिए। अगर आपका जो कोकोपीट मीडिया है वो चौबीस घंटे मॉइस्ट रहना चाहिए। अगर आपका मिट्टी मीडिया है तो जैसे ही आपको लगता है कि अपर सरफेस इसकी ड्राई होना शुरू हो चुकी है, उसके बाद आप वाटरिंग कर सकते हो। एसिडिक वाटर आपको हफ्ते में दो बार देना है, एक मंडे को दे दीजिए, एक थर्सडे को दे दीजिए, वो हिसाब से आप एसिडिक वाटर दे सकते हो। या तो मिनिमम एक बार एसिडिक वाटर जरूर दीजिए। मिट्टी में या तो CINDER में प्लांट ग्रो कर रहे हो तो कंपलसरी वीक में दो बार आप एसिडिक वाटर ज़रूर दीजिए। लेकिन अगर आप कोकोपीट में कर रहे हो तो वीक में एक आध बार भी चल जाएगा, लेकिन मैं दो बार एसिडिक वाटर दूंगा क्योंकि एसिडिक वाटर का जो पीएच रहता है वो 6.5 से नीचे नहीं जाएगा, क्योंकि हम मैंने जो डोज बताया आपको विनेगर का, उसमें एसिडिक वाटर का पीएच 6.5 से नीचे नहीं जाएगा। तो मैं दो बार इसको एसिडिक वाटर दूंगा ताकि इसका पीएच मेंटेन रहे। और वाटरिंग हमें प्लांट के मीडिया को चेक करके देना है। ऐसा नहीं है कि मैंने 500 ml बोल दिया तो आपने 500 ml से ज़्यादा दिया ही नहीं, क्योंकि टेम्परेचर भी मैटर करता है। मेरे यहाँ टेम्परेचर अभी गर्म है, अगर आपके यहाँ टेम्परेचर थोड़ा सा ठंडा है तो ऐसे में आप पानी थोड़ा कम भी दे सकते हो। लेकिन मेरे यहाँ टेम्परेचर गर्म है तो मुझे देख के पानी देना होगा, या तो एक लीटर या तो 500 ml या तो दिन में दो बार भी मैं वाटरिंग कर सकता हूँ। तो मीडिया को देख के मैं वाटरिंग करूँगा ताकि मेरे प्लांट के रूट्स को बिल्कुल भी नुकसान ही ना हो। अभी हमें प्लांट के अंदर, मीडिया के अंदर एसिडिक वाटर के अलावा कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है। जो भी हम फर्टिलाइज़र वगैरह देना शुरू करेंगे वो नेक्स्ट वीक से देना शुरू करेंगे। तो अभी ये वीक मैं पूरा खाली जाने दूंगा, उसके बाद से मैं अपने प्लांट के अंदर फर्टिलाइजेशन शुरू करूंगा। कौन सा फर्टिलाइज़र पहले देना है तो उसके लिए मेरी दूसरी वीडियो आएगी, जो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोस को फॉलो कीजिए ताकि आपके गाइडेंस मिलता रहे। अगर आपको किसी भी टाइप का कन्फ्यूजन हुआ तो प्लीज़ आप Telegram ग्रुप ज्वाइन हो जाइए और और आप मुझे पर्सनली Telegram ग्रुप पे मैसेज कर सकते हो। टिल then के लिए thank you friends और हैप्पी गार्डनिंग।